नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके पनी चैनल इस्टॉक्स एजूकेशन में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं इनफी भी में एवन नियूज लिमिटेड क्या इस कंपनी को बाई करना चाहिए या फिर यहां कंपनी यूटन लेकर अगेन बाउंस बैक करेगा दोस्तों सब कुछ हम इस वीडियो में बात करेंगे वीडियो में लास्तक बने रहे हैं कोई भी पार्ट मिस न करें और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को फ्रेस करना नव हो लें तो देख लेते हैं इस कंपनी के डिटेल की दोस्तों आज यह कंपनी क्लोज हुआ है 42 रुपे 50 पैसे पे 4 परसेंट के गिरावट के साथ होई अगर इस कंपनी के हम और डिटेल की बात करें तो आप देखेंगे इस कंपनी का जो 52 वी के लो है 36 रुपे 70 पैसे जो की कंपनी ने बनाया था 6 मई 2021 को और अभी यह कंपनी सेम उसी प्राइस के पास में चलना है वहाँ से बहुत उपर नहीं निकल पाया है तो आप देखेंगे यह कंपनी पिछले काफी टाइम से एक रेंज में ही कॉंसोलीडेट कर रहा है डाउंसाइड की बात के तो 38 रुपे का लेवल आपको देखने को मिल जाएगा वहीं अगर अगर अपसाइड की बात के यह कंपनी 40 रुपे का रेंज ब्रेक करके 38 रुपे तक गया है और उसके बाद यह कंपनी सपोर्ट लेकर जब बाउंस बैक करता है तो मैक्स्टोम टो मैक्स्टोम 48 रुपे तक जाने की कोसिस करता है और उसके बाद फिर से 40 रुपे आ जाता है तो जो लोग इस company में सौटम के लिए इंटर हुए हैं या फिर होना चाहते हैं वो चाहे तो इस company को 40 रुपए के पास buy कर सकते हैं और 48 रुपए के पास sell करके अच्छा कासा मुनाफ़ा कमा सकते हैं सौटम में तो दोस्तों काफी अच्छा कासा मौका है company फिर से 42 रुपए के पास आ चुका है company अगर यहां से नीचे फिसलता है तो फिर 40 रुपए का support टच करेगा वहाँ पर आप चाहे तो buy करिए और 48 रुपए पे sell करके अच्छा कासा मुनाफ़ा कमा लेजिए जिल लोगों ने इस company क लॉंग टर्म के लिए बाई किया है वह चाहा तो लॉंग टर्म के लिए इस company को continue करके चल सकते हैं जो लोग बाई करना चाहते हैं उन्हें बाई करके चलना चाहिए 40 रुपए के पास में तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही वीडियो को लाइक करें, सेर करें, सब् थाइक वर वचिंग इस वीडियो